Hello students, welcome to my YouTube channel GS study point. चलिए, जो छत्तीसगढ़ में प्रशासनिक व्यवस्था के अंतर्गत हम जो पंचायती राज को डिस्कस कर रहे थे उसको कंटिन्यू करते हैं। तो पंचायती राज में हमने जो है कॉन्सेप्ट को समझा था कि किस तरह से पंचायती राज आया था, किस संविधान संशोधन के द्वारा आया, किस अनुच्छेद में जोड़ा गया, ठीक है, उन सारी चीज़ों को हमने देख लिया था। साथ ही हमने जो है ग्राम पंचायत के पहले पार्ट को भी डिस्कस कर लिया था, ठीक है। तो उसी ग्राम पंचायत को आगे कंटिन्यू करते हैं। अगर आपने इससे पहले के वीडियो को नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट पे जाइएगा और वहाँ पे छत्तीसगढ़ स्पेशल करके प्लेलिस्ट मिलेगा, वहाँ से जो है आप इससे पहले के सारे वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो हमने देखा था ग्राम पंचायत की संरचना में तीन आ, अंतर्गत पंच, सरपंच और उप सरपंच आते हैं, ठीक है। तो बाकी चीजें हमने डिस्कस कर ली थी। आज हम जो है अविश्वास प्रस्ताव को देखते हैं। तो जो अविश्वास प्रस्ताव होता है ग्राम पंचायत में, वो जो है आपके सरपंच और उप सरपंच के विरुद्ध लाया जाता है, ठीक है। तो अविश्वास प्रस्ताव जो है सरपंच और उप सरपंच के विरुद्ध लाया जाता है। तो जब आपके अविश्वास प्रस्ताव के लिए जो मीटिंग होती है उसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो राज्य सरकार या द्वारा या गवर्नमेंट द्वारा जो है एक अधिकारी या एक व्यक्ति को जो है नियुक्त किया जाता है, जिस जिसके द्वारा जो है अविश्वास प्रस्ताव के लिए जो सम्मेलन या मीटिंग होती है उसकी अध्यक्षता की जाती है। अब होता क्या है, तो जो उप, उपस्थित, अब अविश्वास प्रस्ताव कैसे पारित होगा, तो जो उपस्थित या जो मत देने वाले सदस्य होते हैं उसके तीन चौथाई सदस्य, ठीक है, उसके तीन चौथाई सदस्य जो है, अगर जैसे बारह सदस्य हैं, मान लो बारह वार्ड है, बारह पंच, ठीक है, उसके तीन चौथाई सदस्य अगर मत देते हैं, तीन चौथाई सदस्य का मतलब कितना हो गया, नाइन सदस्य, ठीक है, तो जो है अविश्वास प्रस्ताव जो है पास, पास हो जाता है। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये जो है जितने सदस्य हैं, ठीक है, उससे दो तिहाई से अधिक होना चाहिए। मतलब कि बारह है तो बारह के अगर दो तिहाई है मतलब कि चार, ठीक है, तो ये हो गया आठ, ठीक है, तो आठ से जो है अधिक है, ठीक है, तभी जो है प्रस्ताव पारित होगा। अगर ये आठ से कम होता, ठीक है, तो ये जो है अविश्वास प्रस्ताव जो है पारित नहीं होता, ठीक है, तो इसको आपको ध्यान रखना है। तो उपस्थित और मत देने वाले सदस्य जो है का तीन चौथाई या फिर कुल जो कि कुल सदस्य के दो तिहाई से अधिक होगा तभी जो है प्रस्ताव पारित होगा या लाया जाएगा। तो सरपंच द्वारा जो है देखिए, अगर सरपंच के द्वारा सरपंच के लिए अगर अविश्वास प्रस्ताव लाया गया तो सरपंच को ये अधिकार होता है कि वो अपील रखे या फिर अपने खुद को जो है निर्दोष साबित करने के लिए उसके पास टाइम होता है, ठीक है। तो जैसे ही अविश्वास प्रस्ताव पारित होता है तो पारित होने के सात दिन के अंदर जो है वो अपने, अपनी अपील, ठीक है, या अपने निर्दोष का या जो जिसकी वजह से उस पर अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है वो जो है उसके लिए अपील करता है कि हाँ ये गलत है, ठीक है, और उसको जो है वो किसको देता है तो कलेक्टर को। कितने दिन के अंदर? सात दिन के अंदर, ठीक है। और कलेक्टर जो है तीस दिन तक में जो है ये निर्णय देता है कि जो अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है या सरपंच ने जो अपील की है वो निर्णय सही है या गलत है, ठीक है। उस हिसाब से जो है फिर जो है ये जो निर्णय होगा वो तीस दिन के अंदर होगा कलेक्टर के द्वारा, ठीक है। अविश्वास प्रस्ताव अस्वीकार होने पर, अगर अविश्वास प्रस्ताव है तो अगर वो क्या हो गया, अस्वीकार हो गया, तो एक साल के बाद ही जो है दूसरा जो है अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा, इससे पहले जो है अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता, ठीक है। या फिर यहाँ पे ध्यान रखिए कि अंतिम छह माह शेष रहते, मान लो कि अगर अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है, ठीक है। अब होता क्या है कि जो कार्यकाल है पाँच साल का कार्यकाल होता है और इसमें जो है अंतिम छह माह ही बचे हुए हैं कार्यकाल को पूरा होने में, तो इस स्थिति में जो है अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता, ठीक है। इतनी चीजें याद रखनी है। एक चीज यहाँ पे याद रखिए, स्थापन्य पंच क्या होता है। तो देखिए, सरपंच के अविश्वास प्रस्ताव देने के बाद या सरपंच के त्याग पत्र देने के बाद क्या होता है, पद क्या हो जाता है, खाली हो जाता है, ठीक है, या पद रिक्त हो जाता है। तो तब तक जो है उस रिक्त पद को जो संभालता है, तो संभालता कौन है, तो स्थापन्य पंच। अब स्थानापन्न जो पंच होते हैं तो पंच जो है अपने बीच में से ही जो है एक सदस्य को वहां से चुन लेते हैं, जिसको आप स्थानापन्न पंच कहते हैं, ठीक है। तो यही जो है क्या होता है कि सरपंच के त्याग पत्र या उसका पद अगर रिक्त हो जाता है तो उस पद को संभालता है कौन, स्थानापन्न पंच, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब ग्राम पंचायत के जो सदस्य होते हैं, सदस्य में सरपंच भी आते हैं, पंच भी आते हैं, तो उसको अगर उसके पद से हटाना हो या उसको वापस बुलाना हो, जिसको रिकॉल प्रोसेस भी कहते हैं, तो ये क्या होता है, तो इसमें क्या होता है, तो ग्राम सभा के कुल सदस्य, ग्राम सभा के अंतर्गत वो सदस्य आते हैं जो आ, मत देते हैं, ठीक है, जो मत देते हैं और जितने सदस्य है, पंच है, सरपंच है, इनके साथ साथ जो है ग्राम सभा में जितने भी आ, ग्राम सभा में जो मत देने वाले जितने सदस्य होते हैं उस गांव के, वो सारे जो है ग्राम, ग्राम सभा के सदस्य होते हैं। तो ग्राम सभा हम नेक्स्ट वीडियो में जो है ग्राम सभा को भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बस इतनी चीज़ यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ग्राम सभा के कुल सदस्यों में एक तिहाई सदस्य जो है अगर लिखित प्रस्ताव देते हैं हस्ताक्षर करके, तब जो है किसी भी ग्राम पंचायत के सदस्य के खिलाफ जो है रिकॉल का प्रोसेस जारी किया जाता है, ठीक है। वो पंच भी हो सकता है, सरपंच भी हो सकता है, ठीक है। और अविश्वास प्रस्ताव सिर्फ पंच के द्वारा ही लाया जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। लेकिन जो रिकॉल का प्रोसेस है वो ग्राम सभा के सदस्यों द्वारा लाया जाता है, किसी भी पंच या सरपंच के विरुद्ध, ठीक है। और ये मतदान कौन कराता है? अब जो है रिकॉल का प्रोसेस है तो उसके लिए मतदान भी होगा कि हटाना है कि नहीं हटाना है, कितने लोग चाहते हैं कि वो वो सदस्य हटे या ना हटे, ठीक है। तो इसका मतदान जो करवाता है वो कौन करवाता है? बीडीओ। और जो ये मतदान होता है, वोट होता है, वो क्या होता है? गुप्त रूप से होता है, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब ये जो सरपंच है तो कुल ग्राम सभा के सदस्यों का अगर 50% या उससे अधिक जो है अगर वोट देते हैं कि हाँ जो है इसको हटाना चाहिए, रिकॉल का प्रोसेस इसके लिए लाया जाए, तभी जो है वो जो है उस पद से हट जाता है, ठीक है। और पंच के लिए अगर पंच के लिए किसी पंच के लिए जो है वापस बुलाने या रिकॉल प्रोसेस लाया गया है तो वहां पे सिर्फ जो है उस वार्ड के जितने सदस्य होते हैं वही जो है वहां पे भाग लेते हैं, ठीक है। और यह प्रक्रिया जो है, प्रस्ताव जो है, अगर कोई प्रस्ताव लाया जाता है या रिकॉल का प्रोसेस स्टार्ट किया जाता है तो जो निर्वाचन होने के, अगर वो निर्वाचित होके आया है, चुन के आया है, तो उसके ढाई साल बाद ही जो है क्या लाया जा सकता है, रिकॉल का वापस बुलाने का या रिकॉल का प्रोसेस जारी किया जा सकता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि कोई दस, जैसे कि कोई सरपंच है, ठीक है, अब सरपंच जो है अपने पद से हट गया, अब जो नया सरपंच पद आया है तो जो पहले सरपंच या पंच के पास जो दस्तावेज है, ठीक है, उसको जो है दूसरे पंच या सरपंच को जो है ट्रांसफर करना होता है, ठीक है। अगर अगर वो ट्रांसफर नहीं करता है, ठीक है, अगर वो ट्रांसफ़र नहीं करता है कि दूसरे को, मतलब वो अपने जितने दस्तावेज हैं, ठीक है, उस पंचायत, ग्राम पंचायत के, अगर वो उसको नहीं देता है, ठीक है, और ऐसा प्रस्ताव पारित कर दिया जाता है कि वो जो है आ, नहीं दे रहा है या उसके खिलाफ कुछ भी कार्रवाई कर दी जाती है, तो अगर वो कार्रवाई जो है दस्तावेज नहीं देने के लिए अगर वो कार्रवाई या प्रस्ताव पारित हो जाता है तो इस स्थिति में जो है सदस्य जो होता है वो छः साल तक जो है चुनाव नहीं लड़ सकता है, ठीक है। और रिक्त पद के लिए जो रिक्त पद हो चुका है, यहाँ पे पंच या सरपंच का जो पद खाली हो चुका है, उसके लिए जो है छह माह के अंदर वहां पे चुनाव करवाना होता है, इसको भी आपको ध्यान रखना है। और एक पंचायत के कार्यकाल में, मतलब पूरे पाँच साल में या एक जो पंचायत का पूरा कार्यकाल है उसमें सिर्फ दो बार ही जो है रिकॉल लाया जा सकता है, किसी के लिए भी अगर लाया जा रहा है तब, ठीक है। तो इतनी चीजें यहाँ पे आपको ध्यान रखनी है।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। कोई कमी नज़र आती है तो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो में उसे सुधारा जा सके, ठीक है। तो देखिए, जब सरपंच होता है, जब वो निर्वाचन के लिए आता है तो उसको जो है एक शपथ पत्र भरना पड़ता है, ठीक है। साथ ही साथ उसको जो है सौ सौ घोषणा पत्र, जिसको आप सेल्फ डिक्लेरेशन लेटर कहते हैं, वो भी जो है उसके द्वारा वो फॉर्म भरा जाता है या उसको जो है अपनी संपत्ति का जो है ब्यौरा देना पड़ता है अगर वो सरपंच पद के लिए अप्लाई करता है तब। लेकिन अगर वो पंच के लिए होता है तो पंच में जो है ये चीज़ें नहीं होती, ना ही उसको शपथ पत्र भरना पड़ता, ना ही कोई स्व घोषणा पत्र भरना पड़ता, ठीक है। पंच और सरपंच को शपथ कौन दिलाता है, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, तो बीडीओ। और उप सरपंच जो है शपथ नहीं लेता है क्योंकि वो पहले ही पंच के रूप में शपथ ले चुका होता है। पंचायत की समितियां देख लेते हैं तो स्थायी समितियां जो है पांच स्थायी समितियां होती हैं पंचायत की। एक होती है प्रशासनिक प्रशा सामान्य प्रशासन समिति, निर्माण और विकास समिति, शिक्षा स्वास्थ्य और समाज कल्याण समिति। यहाँ पे एक समिति आपको याद रखनी है, कृषि राजस्व और वन समिति। देखिए इसको जो है अभी जो है आपकी कृषि पशुपालन और मत्स्य पालन और राज्य तथा वन समिति, ये दो स्थायी समितियां थी। इसको मर्ज कर दिया गया है, हाल ही में मिलाया गया है इसको और एक समिति बनाई गई है कृषि राजस्व और वन समिति। और जो पांचवी समिति जो हमारे सामने नई समिति बन के आई है वो है ग्राम गौठान समिति। तो इस दो नए समितियों को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि ग्राम पंचायत के पंच जो है पूरे जो समिति होती है उसके जो है सदस्य होंगे कौन, ग्राम पंचायत के जितने पंच हैं वो। साथ ही साथ सदस्य को ये अधिकार होता है कि वो किसी भी अगर मान लो शिक्षा स्वास्थ्य और समाज कल्याण संबंधी जो है इसके सदस्य हैं तो वो जो है अपनी इच्छा से दो ऐसे व्यक्ति को नियुक्त कर सकते हैं जो उस क्षेत्र के जानकार होते हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा। अब समिति के सदस्यों के चुनाव के लिए एक विशेष बैठक बुलाई जाती है जिसमें यह तय किया जाता है कि कौन से पंच को कौन सी समिति का जो है सदस्य बनाया जाए या कौन सी समिति जो है उसको सौंपी जाए, ठीक है। नेक्स्ट याद रखिए कि एक पंच जो है केवल दो समिति का ही सदस्य हो सकता है, ठीक है। कोई भी पंच है तो वो सिर्फ दो समिति का सदस्य होगा, ठीक है, इससे अधिक नहीं। अब यहाँ पे एक एक करके कुछ समिति को देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट है। एक है आपका सामान्य प्रशासन समिति।
इसके सभापति जो होते हैं वो कौन होते हैं? तो सरपंच होते हैं, ठीक है। अब इसका कार्य क्या होता है? जो सामान्य प्रशासन समिति है तो ये ग्राम पंचायत के क्षेत्र के निर्माण में जो है इस ये विशेष कार्य करते हैं, ठीक है, या इसके कार्य क्षेत्र के अंतर्गत आता है। बजट जो है इसके अंतर्गत आता है, कराधान, खाद्य आपूर्ति, ये जो चीजें हैं वो जो है ये विषय जो है आपके सामान्य प्रशासन समिति के अंतर्गत आते हैं। आगे शिक्षा, स्वास्थ्य व समाज कल्याण समिति देखते हैं तो इसके सभापति जो है उप सरपंच होते हैं और इसके कार्य या इसके क्षेत्र के अंतर्गत क्या आता है? तो शिक्षकों की उपस्थिति का प्रमाण जो है ये दिया जाता है, पेंशन दिया जा, पेंशन का जो है ये क्षेत्र इसके अंतर्गत आता है, बाल और जो महिला विकास के लिए अगर कोई काम किया जा रहा है वो जो है इस क्षेत्र इसके अंतर्गत आएगा, कम्युनिकेशन का जो है इनके अंतर्गत आएगा, मत्स्य पालन, गरीबी रेखा, ठीक है, कार्य, गरीबी रेखा कार्यक्रम, परिवार कल्याण, तो ये चीजें अगर चलाई जा रही है इस संबंध में वो सारा जो है किनके अंतर्गत आता है? तो शिक्षा, स्वास्थ्य और समाज कल्याण समिति के अंतर्गत। यहाँ पे याद रखिएगा, कई बार क्या होता है स्टूडेंट जो है राजस्व, वन और कृषि समिति के अंतर्गत मत्स्य पालन को टिक करके आते हैं, लेकिन जो मत्स्य पालन का जो विषय है, ठीक है, वो किसके अंतर्गत आता है? तो शिक्षा, स्वास्थ्य और समाज कल्याण समिति के अंतर्गत आता है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं निर्माण और विकास समिति। ये जो है कुटीर और जो खादी उद्योग है, महिला और बच्चों के लिए जो उद्यान है, ग्रामीण विद्युतीकरण है, इस तरह के जो विषय विषय हैं वो जो है इसके अंतर्गत आते हैं। ग्राम गौठान समिति जो अभी नई बनी है, तो ग्राम पंचायत क्षेत्र के प्रत्येक ग्राम में पशुओं के संवर्धन और संरक्षण के लिए जो है ये गठित की जा की जाएगी ग्राम गौठान समिति, ठीक है। तो इसको आपको ध्यान रखना है, अभी बजट में भी इसका उल्लेख किया गया था, ठीक है। चलिए बैठक देख लेते हैं, मीटिंग देख लेते हैं कि किस तरह से ग्राम पंचायत की मीटिंग होगी समिति की। तो समिति की बैठक जो है प्रत्येक माह में एक बार कम से कम होनी चाहिए, ठीक है। और मीटिंग के तीन दिन पहले ही जो है सारे पंच को सूचना पहुंचा दी जाएगी। दूसरी चीज जो है यहाँ गणपुत्री, गणपूर्ति और कोरम, मतलब कि किसी भी विषय को स्टार्ट करने के लिए, चर्चा करने के लिए कम से कम कितने सदस्य वहाँ पे उपस्थित होने चाहिए, तो टोटल जितने सदस्य हैं उसका पचास परसेंट अगर उपस्थित होगा तभी जो है वहाँ की आ, समिति की बैठक या किसी विषय पे चर्चा जो है स्टार्ट होगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कोई विषय है, किसी विषय पे चर्चा हो रही है या उस पे मत देने का टाइम आता है, ठीक है। तो अगर उस विषय पे मत बराबर हो जाते हैं तो मत बराबर होने की स्थिति में जो सभापति होगा वो जो है वहाँ का निर्णायक मत देगा, ठीक है। अब जो फैसला आ जाता है, रिपोर्ट तैयार हो जाती कि इस विषय पे इस तरह से काम करना है, ठीक है, तो फिर उसके बाद रिपोर्ट जो है ग्राम पंचायत के सामने रख दी जाती है। क्लियर है। अब यहाँ पे जमानत राशि देख लेते हैं कि निर्वाचन के लिए, चुनाव लड़ने के लिए कितना जमानत राशि या राशि कितनी जमा करनी चाहिए। तो पंच के लिए ये राशि है चालीस रुपये, ठीक है, सरपंच के लिए है दो सौ रुपये, S C, S T, O B C और महिलाओं के लिए है ये पचास रुपये, ठीक है, पचास परसेंट जो है इनके लिए होगी। यहाँ पे ध्यान रखिए कि अगर कोई व्यक्ति अगर खड़ा हुआ है निर्वाचन में, ठीक है, अब उसने पंच के लिए खड़ा हुआ है और चालीस रुपये उसने जमानत राशि दी है, तो इस पंच को अगर वहाँ से वन सिक्स पर वन बाय सिक्स मत मिलते हैं, मतलब कि अगर छः सौ है तो छः सौ का एक बाय सिक्स अगर वहाँ पे सदस्य संख्या मत देने वाले हैं, तो अगर उसको सौ मत मिलता है, ठीक है, तब जो है उसको उसकी जमानत राशि जो है दी जाएगी। अगर नहीं मिलता है इतना, वन बाय सिक्स मत नहीं मिल पाता है, तो जो उसकी जो जमानत राशि है वो क्या कर ली जाएगी, जब्त कर ली जाएगी, ठीक है। तो इतनी चीज़ें यहाँ पे आपको ध्यान रखनी है। तो चलिए वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you, thank you for watching.